सोलन में सरकारी डीपों पर निमन स्तर की डालें ग्राकों को देने की खबर पर विभाग ने सक्त कदम उठाते हुए डीपू को वहां से शिफ्ट करने के आदेश दिये हैं जिससे जहां एक और शिकायत करता खुश नजरा रहे हैं वहीं कुछ लोग डीपू को वहां से शिफ्ट करने का विरोध कर रहे हैं उन्होंने जिला प्रशाशन को ग्यापन सौंपा है और डीपू को शिफ्ट ना करने की मांग की है उन्होंने कहा कि वे काफी लंबे समय से डीपू से जुड़े हैं और उन्हें किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं है इसलिए डीपू को यता वक्त रखा जाए ग्राकों ने कहा कि सरकारी डीपू मुखे सड़क पर है और वहां वरिद बच्चे और जवान कोई भी असानी से आ जा सकता है लेकिन इस डीपू को यहां से शिफ्ट कर हाउजिंग बोर्ड भेजा जा रहा है जहां वरिदों को जाने में बेहद आसुविदा का सामना करना पड़ेगा इसलिए वे चाहते हैं कि डीपू जहां पर है वहीं रहने दिया जाए ताकि डीपू से जुड़े करीब पंदरा सो ग्राकों को असुविदा ना हूँ से कम चार-पांसो लोग है और हमारे को सुटेबल जगा है बिजुर्ग भी जा सकता है और एक बचारा जो लेबरर है लेट आता है वह भी अपने राशन के लिए जाता है और वह एकदम शिप्ट कर दिया गया तो हमें बड़े मुश्किल होगी हम यह चाते कि वो डीपू दो वह रहे मैंने आपना राशन का ज़िए है सफुरू में रखा हुआ है उनका टायम जो है कभी भी हम आजा सकते हैं और राशन ले सकते हैं मैं तो 15-15 साल हो चुके हैं आज तक कोई शिकायत नहीं आई है कि राशन कम मिला है या खिराब मिला है आप जिस पो खिराब मिल है वो क्यों मिला है कैसे मिला है कब मिला है तो भी बता सकता है लेकिन जहां तक डिपू इसकी सब्सक्राइब की बात है वो खासकर हमारे सब जुर्गों के लिए जिनका उपर नीचे आना जाना मुश्किल है वह आसानी से आ जा सकते हैं मुझे बड़े दुख से कहना पता है कि जहां को डिपू शिफ्ट कर रहे हैं वो डिपू नाले में है और उस बंदे को हमने में ने कागा तुछ डिपू को रोड में लिया ताकि हमारे को सारी फैसलिटी मिले पर तुछ उसको परसनल बेन बिट के लिए जब की इस डिपू स सब्सक्राइब को डिपू से हमारे को यह भाइदा है कि जब भी चाहें चोबी घंटे साम को छे बज़ आ जाओ शात बज़े आ जाओ दिन को ग्यारा बज़े आ जाओ डिपू राशन मिलता है सस्ती दाले हर टाइम मतलब डे नेट जब जाते हमें सस्ता राशन मिला बट पता नहीं कि इस वज़े से आप डिपू वहां से उठा रहे हैं कल हमने नियूज देखी कि डिपू यहां से उठा रहे हैं तो फिर हम लोग कहां जाएंगे क्यूंकि हमें तो गौर्मेंट सकता